नमस्कार, मैं ज्योति श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं CNEWS BHARAT. वक्त हो चुका है बुलेटिन का। बुलेटिन में बात होगी भिंड की, जहां अड़तालीस डिग्री के पार पहुंचा पारा। गर्मी के कारण सड़कों में पसरा सन्नाटा। वहीं मथुरा में श्रीकृष्ण जन्मभूमि मंदिर मस्जिद विवाद का हाईकोर्ट ने फैसला रखा रिजर्व। अंत में बात होगी राजस्थान की, जहां सरिस्का में बाघों की संख्या में हुई वृद्धि, अब चालीस हुई बाघों की संख्या। ऐसी तमाम खबरों पर विस्तार से करेंगे चर्चा।
अजीतमल विकासखंड की ग्राम पंचायत बल्लापुर का मनरेगा के तहत फर्जीवाड़े का ऑडियो viral हो रहा है। मनरेगा में फर्जी ड्यूटी काम दिखाकर पैसा निकाला जा रहा है। एक मजदूर ने खुलासा किया, बिना किसी कार्य के उसके खाते में पैंतीस सौ रुपये डाले गए थे। पाँच सौ रुपये देकर पैसे रोजगार सेवक ने निकाले। मनरेगा के नाम पर जनपद में हो रहा है बड़ा खेल। आखिर में कौन जिम्मेदार है, ग्राम प्रधान या फिर उच्चाधिकारी? मजदूर और रोजगार सेवक का ऑडियो सोशल मीडिया पर viral हो रहा है। रोजगार सेवक द्वारा कमीशन की बात कही जा रही है। आखिर ऊपर के किन किन ग्राम प्रधान या अधिकारियों को मिलता है कमीशन? योगी सरकार की जीरो टॉलरेंस की नीति पर पलीता लगाया जा रहा है।
हेलो, हाँ भाई साहब नमस्कार।
नमस्कार, कहो ब्रजराज।
जा कह रहे बानना जे मोह लवाएगे, जल्दी जल्दी आधार कार्ड ले लो निकलाए। हमने जा पूछी जे पाँच सौ रुपया।
तुम हो कहाँ? तुम कहाँ हो?
आप जा बताओ पहले जे अंगूठा आपने कार्ड रिन्यूअल कार्ड लगवाओ तो
हम हम पुल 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 पे हैं, तुम हो कहाँ से बताओ।
नहीं, आप बात बताओ।
तुम्हारे रुपये डाले थे यार,
हमारे रुपया डाले, हमने काम तो करो नहीं, और फिर हमें पैंतीस सौ रुपया कटे, पाँच सौ रुपया तुमने हमें कही दे।
हमने कही सात सौ दीजिए।
अरे अरे अच्छी बात नहीं है, ठीक है। हम जब मारे आपसे मिले, हमने आपको शाम को फोन करो तो हमने आपसे बात करी थी,
तो हमसे मिलो ना, शाम को रोटी खाए रहे जब तुमने फोन करो तो
बिना काम के आपने कई रुपया डाले,
तुमने कही नहीं थी।
हमने कहा कही
अरे भूल जात करे यार,
हमने, ये गलत बात है। देखो हम आते हैं आप, हाँ
तुमने जा कही थी हम चला दियो करो। हाँ तुमने जा कही थी हम चला दियो करो, तो हमने चला दिया तो यार।
नहीं मेरी बात सुनो, हम हम वास्तव में गर्दिश में पूरी बात तो तुम मुझे बताते कि जाके ना मेरे वहाँ में खाता में रुपया कटा कट खाएंगे हैं।
हाँ काय कट जाए तुम्हारे जितने आप पैंतीस सौ निकाले, हाँ ठीक है, पैंतीस सौ पहुंचे सो ही निकाले,
अब पैंतीस सौ पाँच सौ रुपया वहाँ में, तो पैंतीस सौ कहाँ मिले
पैंतीस सौ काय मिली है?
भाई?
जो कमीशन सबको दिया जाता सो तुम दो।
तो यार काम करे के पैसा दियो कि कमीशन? कमीशन जो जितेंद्र भाई गलत है।
काम वाले तुम्हारे पैसा तुम्हारे काम वाले को हमने पहुंचा ही दिए थे पहले ही, काम वाले थोड़ी लिए तुम्हारे यार, काम वाले क्या ले लिए
हमसे कही आधार कार्ड ले चले आप, तुम बात तो पूरी बता सकते या बद बिहारी चाचा मुझे।
तो तो हमसे उसी समय कॉल कर देते, जैसे अवेल करते हम बता देते तुम्हें।
अरे यार आप हते नहीं का वहाँ,
अरे हम होते तो तुम हमसे पूछ ही लेते।
चलो ठीक।
औरैया से सी न्यूज़ संवाददाता नीरज कुमार सिंह की रिपोर्ट। खबर भिंड से है, जहां सूर्य भगवान की नाराजगी और बिजली की आवाजाही से तिलमिला गया इंसान। अड़तालीस के पार पहुंचा पारा, गर्मी के कारण सड़कों पर पसरा सन्नाटा, कूलर और पंखे हुए बेअसर। हालात इतने नाजुक हैं कि अब लोगों का जीना दुश्वार हो गया है। सूर्य देवता की नाराजगी से जान खतरे में है। ऐसी गर्मी पहले कभी नहीं देखी। लोग त्राही त्राही करने लगे हैं। पशु पक्षियों के हालात भी बिगड़ने लगे हैं। लोग गर्मी से राहत के लिए देवी देवताओं को सुमरने लगे हैं। बताया गया है कि इस साल जिले में नौतपा की भीषण गर्मी रही। इतनी गर्मी पिछले दस सालों में लोगों ने नहीं देखी। भिंड से सी न्यूज़ संवाददाता विनोद शर्मा की रिपोर्ट। उत्तर प्रदेश के जनपद हापुड़ में नगरपालिका परिसर में एक महिला ने जहरीला पदार्थ खा लिया। इसके बाद वह बेसुध होकर गिर पड़ी। आसपास मौजूद लोग इकट्ठा हुए। सूचना मिलने पर महिला पुलिस पहुंची, जिसने महिला को अस्पताल में भर्ती कराया। पुलिस मामले की जांच कर रही है। आपको बता दें कि पिलखुआ के गांव गालन क्षेत्र की रहने वाली एक महिला हापुड़ नगर पालिका परिषद के परिसर में पहुंची। बताया जा रहा है कि महिला घरेलू विवाद के कारण थाने जा रही थी, लेकिन वह पालिका परिषद के परिसर में लगे वाटर कूलर पर रुकी और जहरीला पदार्थ निगल लिया। इसके बाद वह सड़क पर गिर पड़ी। शोर सुनकर आसपास के मौजूद लोग इकट्ठा हुए। वहीं महिला पुलिस भी मौके पर पहुंच गई और महिला को अस्पताल में उपचार के लिए भर्ती कराया है। हापुड़ से सी न्यूज़ संवाददाता सुनील कुमार की रिपोर्ट। श्री कृष्ण जन्मभूमि मंदिर का केस लड़ रहे दिनेश शर्मा फलाहारी ने बताया कि प्रयागराज हाईकोर्ट में आज श्री कृष्ण जन्मभूमि मंदिर मामले में बहस पूरी हो चुकी है। हिंदू पक्ष और मुस्लिम पक्ष की सभी अधिवक्ताओं के मध्य में बहस पूरी हुई। बहस के दौरान limitation act, Waqf board act और वर्शिप एक्ट उन्नीस सौ इक्यानवे पर बहस चली। मुस्लिम पक्ष ने बार बार उन्हीं बिंदुओं पर बहस जारी रखी जिन बिंदुओं पर वह मथुरा न्यायालय और प्रयागराज हाईकोर्ट में बहस हो चुकी है। हिंदू पक्ष की तरफ से सभी अधिवक्ताओं ने अपना पक्ष रखा और कहा कि यहां पर लिमिटेशन एक्ट, वर्शिप एक्ट उन्नीस सौ इक्यानवे लागू नहीं होता है। हिंदू पक्ष की एडवोकेट सत्यवीर सिंह ने कहा कि भगवान श्री कृष्ण का जन्म मथुरा में हुआ था। जहां भगवान कृष्ण का जन्म हुआ है वहां पर वर्शिप लागू नहीं होता है। हिंदूवादी नेता दिनेश शर्मा ने कहा कि जमीन पर पहले भी कई बार केस चल चुका है, इसलिए भी यहां पर वर्शिप एक्ट लागू नहीं होता है। और क्या कुछ बताया दिनेश शर्मा ने, आइए आपको सुनवाते हैं।
आज श्री कृष्ण जन्म स्थान से ईदगाह मस्जिद को हटाने वाले केस में माननीय प्रयागराज हाईकोर्ट में सुनवाई हुई।
सूट नंबर एक से लेकर सूट नंबर अठारह तक सभी वादों पर सुनवाई पूरी हो चुकी है। मुस्लिम पक्ष द्वारा वर्शिप एक्ट उन्नीस सौ इक्यानवे, वक्फ बोर्ड एक्ट और लिमिटेशन एक्ट पर जो सवाल उठाए, उनका हिंदू पक्ष ने बिंदुवार जवाब दिया। माननीय न्यायालय में हिंदू पक्ष ने वो सभी साक्ष्य प्रस्तुत किए जो जरूरी थे। मुस्लिम पक्ष की तरफ से एडवोकेट तस्लीम अहमदी ने बहस की और हिंदू पक्ष की तरफ से एडवोकेट सतवीर सिंह जी ने बहस की। बहस के दौरान हिंदू पक्ष और मुस्लिम पक्ष के अधिवक्ताओं में लंबी बहस चली। लंबी बहस चलने के बाद में आज माननीय न्यायालय हाईकोर्ट ने फैसला रिजर्व रख लिया है। हमने एक संकल्प किया था कि जब तक भगवान श्री कृष्ण मंदिर से औरंगजेब के पाप की निशानी मस्जिद नहीं हट जाएगी, तब तक हम अन्न ग्रहण नहीं करेंगे और ना ही अपने पैरों में जूता चप्पल पहनेंगे। तो अब हमें लग रहा है कि हमारा संकल्प पूरा होने जा रहा है। हमें उम्मीद है माननीय न्यायालय से और अपने भगवान श्री कृष्ण से हम ये लड़ाई जरूर जीतेंगे, क्योंकि न्यायालय तथ्यों के आधार पर, सबूतों के आधार पर फैसला करता है और सभी साक्ष्य हिंदू पक्ष की तरफ हैं। मुस्लिम पक्ष के पास तो बिजली का बिल भी नहीं है, पानी का बिल भी नहीं है जिससे वो ये कह सके ये अल्लाह का घर है। अब हमें उम्मीद जगी है माननीय न्यायालय के द्वारा जल्द से जल्द फैसला आएगा और दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। हमने बिजली विभाग में शिकायत की थी तो ईदगाह मस्जिद में बिजली चोरी पकड़ी गई। इससे ये साबित होता है कि मस्जिद वाले लोग आधारहीन हैं और वो इस प्रकार का कृत्य भी कर सकते हैं। उन उनके मुगल शासकों ने हमारे भगवान श्री कृष्ण के मंदिर पर अवैध कब्जा करके यह विवादित ढांचा बनाया था। यह संपूर्ण विश्व जानता है कि भगवान कृष्ण का जन्म मथुरा में हुआ था और जन्म स्थान को बदला नहीं जा सकता। हिंदू पक्ष की तरफ से एडवोकेट सतवीर सिंह जी ने कहा था कि माननीय न्यायालय, यहाँ भगवान श्री कृष्ण का जन्म हुआ था मथुरा में, तो उस स्थान को, उस जन्म स्थान को कैसे बदला जा सकता है, इसलिए यहाँ पर वर्शिप एक्ट लागू नहीं होता। लिमिटेशन एक्ट, वक्फ बोर्ड एक्ट पर भी हिंदू पक्ष ने अपनी दलील दी माननीय न्यायालय में, क्योंकि मुस्लिम पक्ष के पास कोई भी ऐसा तथ्य नहीं है, वो वहीं उन्हीं बिंदुओं पर बार बार बहस करता रहा जो मथुरा न्यायालय में उन्होंने की थी। हाई कोर्ट में भी बार बार उन्हीं बिंदुओं पर बहस कर रहे थे। हिंदू पक्ष ने भी हिम्मत नहीं हारी। हिंदू पक्ष ने बिंदुवार सभी तथ्यों पर दलीलें रखी और माननीय न्यायालय ने अब फैसला रिजर्व रख लिया है और आने वाले समय में बहुत जल्दी फैसला आने वाला है और दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा।
मथुरा से सी न्यूज संवाददाता जीवनदीप कल्याण की रिपोर्ट।
आज अपर पुलिस महानिदेशक सुरक्षा उत्तर प्रदेश एवं अपर पुलिस महानिदेशक आगरा जोन आगरा तथा अपर पुलिस महानिदेशक पी एस सी आगरा अनुभाग आगरा द्वारा श्री कृष्ण जन्मभूमि मंदिर शाही ईदगाह मस्जिद मथुरा की सुरक्षा व्यवस्था के संबंध में रिजर्व पुलिस लाइन स्थित सभागार में गोष्ठी का आयोजन किया गया। गोष्ठी में पुलिस महानिरीक्षक आगरा परिक्षेत्र आगरा, पुलिस महानिरीक्षक आई बी, महानिरीक्षक सी आर पी एफ, जिलाधिकारी मथुरा, वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक मथुरा, सेना नायक सी आर पी एफ एवं स्थानीय पुलिस प्रशासनिक अधिकारीगण भी उपस्थित रहे। सुरक्षा व्यवस्था एवं श्रद्धालुओं को सुगमता से दर्शन कराए जाने के संबंध में सर्व संबंधित को आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए। मथुरा से सी न्यूज़ संवाददाता जीवनदीप कल्याण की रिपोर्ट। सरिस्का में बाघों की संख्या में एक बड़ी वृद्धि हुई है। अब बाघों की संख्या चालीस पर पहुंच गई है। इसके साथ ही बाघिन एस टी ट्वेंटी टू ने शावकों चार शावकों को जन्म दिया है। वहीं सरिस्का की बाघिन एस टी ट्वेल्व का चौथा शावक कैमरा ट्रैप में कैद हुआ है। इससे पहले मार्च में तीन शावक देखे गए थे। सारिस्का बाघ संरक्षण के इतिहास में दो हज़ार आठ में बाघों के री इंट्रोडक्शन के बाद पहली बार बाघिन एस टी ट्वेल्व ने चार शावक दिए और दूसरी बाघिन एस टी ट्वेंटी टू को भी चार शावकों के साथ कैमरा ट्रैप में कैद किया गया। हमारी सरकार गति व शक्ति के प्रतीक बाघ के संरक्षण व उनके लिए पारिस्थितिकी तंत्र को संतुलन रखने हेतु पूर्ण रूप से संकल्पित है। भरतपुर से सी न्यूज़ संवाददाता राकेश सोगरवाल की रिपोर्ट।
फिलहाल के लिए बुलेटिन में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए CNEWS bharat.